Road to Laugh Tale part two. अगर तुम में से किसी को नहीं पता कि रोड टू लाफ्टेल है क्या तो तुम लोग जाके ये मेरा ये वाला वीडियो देखो। और अगर तुम्हें पता है रोड टू लाफ्टेल क्या है, पर तुमने इसका part-1 वाला सीरीज नहीं देखा है, तो जा करके मेरा ये वाला वीडियो देखो। वैसे इसके चार वॉल्यूम्स हैं, उसी तरह से मेरे भी चार वीडियोस आएंगे, part-1 part-2 करके चार वीडियोस आएंगे, और मैं इन सबको एक प्लेलिस्ट बना के अलग से डाल दूंगा, जिसे तुम लोग यार फ्यूचर में भी देख सकोगे। वैसे जो कुछ भी हो, हम यहाँ पर डायरेक्ट चलते हैं सीधे वॉल्यूम टू की तरफ। अगर मैं बात करूं इस वॉल्यूम के कवर पेज की, तो यहां पर हमें हाईलाइट किया गया दो कैरेक्टर को, Shanks And Blackbeard. और हम सबको पता है ये दो कैरेक्टर कितने ज्यादा खतरनाक है, प्लस ये दो कैरेक्टर एक दूसरे के दुश्मन भी हैं। ऊपर से Shanks ही वो कैरेक्टर है जो ब्लैक बियर्ड को एक थ्रेट के रूप में देखता है, वो भी बहुत बड़े लेवल के थ्रेट के रूप में देखता है। उसने एस को ब्लैक बियर्ड के पास जाने से रोकने के लिए व्हाइट बियर्ड को भी कहा था, पर व्हाइट बियर्ड ने सुनी नहीं बात। प्लस Shanks के चेहरे में जो स्कार है वो भी ब्लैक बियर्ड ने ही दिया था, और ब्लैक बियर्ड अभी के टाइम पे एक योंको है और Shanks उससे पहले से योंको बना हुआ है, लेकिन हाँ Shanks उसको बड़े थ्रेट के रूप में देखता है। बात करूं अगर मैं इसके बाद वाले पेज की, तो वहां पर काइडो का आर्ट किस तरह से ड्रॉ हो रहा था उस चीज को दिखाया गया है, वो ज्यादा कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं। इसके बाद आता पेज नंबर थ्री, जहां पर सबसे पहले तो ऊपर में लिखा हुआ तुम लोग देख सकते हो road to Laugh Tale volume two. उसके बाद हमें इन पेजेस में क्या क्या देखने को मिलेगा इस चैप्टर के अंदर, वो चीजें भी हमें जो दिखाई गई है। पेज नंबर फोर में one piece नेक्स्ट ये दिया गया है, जिसमें हमें उसके बारे में कुछ हिंट शायद दिया जाएगा। इसके बाद one piece को थोड़ा डीप में ले जाया जाएगा, जो कि अभी जो है दो एम्परर्स के डाउन होने से जो वर्ल्ड में अनबैलेंस हुआ उसके बारे में शायद जानने को मिलेगा। इसके बाद आता है ब्लैक बियर्ड एंड Shanks, जो कि पेज नंबर एट में होगा। और फिर होगा one piece डाटा, जहां पर पेज नंबर टेन से शुरू होगा, स्वॉर्ड के बारे में बताया जाएगा। और उसके बाद कॉन्सेप्ट गैलरी ट्रेजर्स, जहां पर हमें अलग-अलग कैरेक्टर्स के जो है आर्ट डिजाइन जो दिखाए जाएंगे, जो वो पहले ड्रॉ किस तरह से हुए थे, किस तरह से कैरेक्टर्स को बनाया जा रहा था, वो चीजें हमें जो है देखने को मिलेंगी। जिस पर फाइनल वाला चीज पे मुझे पता है तुम सबको कुछ इंटरेस्ट है नहीं, तो सीधे आते हैं हम लोग पेज नंबर फोर पे। पेज नंबर फोर में हमें जो बड़े-बड़े लेटर्स में लिखा गया टू एम्परर्स हैव फॉलन। और अगर तुम मेरे चैनल को बहुत टाइम से फॉलो कर रहे हो, प्लस तुम मांगा चैप्टर जो रीड करते हो, तो तुमको एक बात अच्छे से पता होगा, दो एम्परर्स डाउन हो चुके हैं। एक को लूफी ने किया, दूसरे को लॉ और किड ने मिल करके। अब यहां पर लिखा the new generation storms in as a polite to the world collapse. अब देखो ये होना लाजमी है, क्योंकि यार दो जो एम्परर्स थे, हम सबको एक बात पता है, one piece का वर्ल्ड में आधा हिस्से को वर्ल्ड गवर्नमेंट काबू में रखती है, तो दूसरे जो हिस्सा है उसमें फोर एम्परर्स का राज चलता है। अब उनमें से दो कैरेक्टर्स तो डाउन हो चुके हैं और उन्हें डाउन किया है न्यू जनरेशन ने। अब इस चीज को लेकर के पूरा वर्ल्ड किस तरह से रिएक्ट करेगा, इससे जो वर्ल्ड अनबैलेंस होगा उसको किस तरह से वर्ल्ड गवर्नमेंट झेल पाएगी, उसको ये लोग किस तरह से कवर करेंगे, वो तो हमें आगे ही देखने को मिलेगा। वैसे फाइनल सागा की स्टार्टिंग हो चुकी है, तो ये सारी चीजें यार हमें देखने को जरूर मिलने वाली ही थी, क्योंकि अब जो है पूरी तरह से वर्ल्ड अनबैलेंस होगा। उधर तुम देख लो ना, one piece का जो लेटेस्ट मांगा चैप्टर आया था 1054, उसमें ही तुम लोग जरा ध्यान दो। मरीन उधर परेशान है अलग से, क्योंकि वॉरलॉर्ड्स को भी पकड़ना है, फिर जो नया एम्परर बना है उनको भी हैंडल करना है। इसके बाद सैबो को तो भाई बहुत बड़ा थ्रेट घोषित कर दिया गया, उधर भी परेशान है। और फिर रेवोल्यूशनरी आर्मी, इनको हम कैसे भूल सकते हैं, इन लोगों ने तो जो किया है वर्ल्ड गवर्नमेंट का ना, क्या ही बोलूं। डायरेक्ट भाई होली लैंड में हमला और वहां से बच के भी ये लोग निकल गए कुमा को छुड़ा के, मतलब सारे उल्टे काम इसी एरा में हो रहे हैं। और ये बात जो है लेटेस्ट चैप्टर में अकाइनो कहता भी है। ऊपर से अभी के टाइम पे जो दो न्यू एम्परर बने हैं, अब देखो Shanks का बारे में तो इसमें हम लोग बाद में बात करेंगे। ब्लैक बियर्ड का साला कुछ पता ही नहीं रहता वो क्या करना चाहता है। बात करो बग्गी की तो वो तो मिस्ट्री से भरा हुआ है वो नमूना, और लूफी हम सबको पता है वो उंगली करेगा ही। तो ये एक तरह से हम फैंस के लिए तो अच्छी खबर है, वर्ल्ड के लोगों के लिए अच्छी खबर है, पर वर्ल्ड गवर्नमेंट और मरीन के लिए अच्छी खबर नहीं है। नेक्स्ट पेज में भी इसी चीज को फोकस किया गया जो मैंने अभी बात किया, रेवोल्यूशनरी आर्मी वर्सेस मरीन, जहां पर फुजितोरा और आरामाकी फाइट किए थे। और भाई लेटेस्ट चैप्टर में उसको भी फोकस किया गया, उसके बारे में भी बताया गया। और हाँ, यहाँ पर जो है मैं इस चीज को कवर करने में लेट आया हूँ, इस वजह से हमें जो है लेटेस्ट चैप्टर में उस चीज को बता दिया गया किस कैरेक्टर को मारने का अटेम्प्ट हुआ था। जो सेलेस्टियल ड्रैगन चालो से उसको मारने का अटेम्प्ट किया गया था, पर वो नहीं मर के कोबरा मर गया। और सैबो के ऊपर इल्जाम लगा है, पता नहीं क्या होता, देखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर हमें वॉरलॉर्ड्स के ऊपर भी फोकस किया गया। सबसे पहले तो बात करूंगा मैं हॉकाई की। देखो हॉकाई को पकड़ने जा रहा हूं मतलब अपनी कब्र खुदवाने जा रहा हूं, क्योंकि ये है वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड्समैन और इसको पकड़ने के लिए किस मरीन एडमिरल को भेजा जा रहा है मैं जानना चाहता हूं। अब देखो किजारू तो नहीं जा रहा है, आओकीजी रिटायर हो चुका है, मतलब वो ब्लैक बियर्ड को ज्वाइन कर चुका है। आरामाकी उधर परेशान है। बात करूं फुजितोरा की, तो हाँ वो कहीं पे जा रहा था। अब देखो वो जानने वाली बात है, क्या वो अमेज़न लिली जा रहा था या फिर हॉकाई को पकड़ने जा रहा था। अब देखो अगर वो हॉकाई को पकड़ने जा रहा है तो पर फिर भी हम लोग गारंटी के साथ नहीं कह सकते कि वो उसको पकड़ लेगा, क्योंकि हॉकाई वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट स्वॉर्ड्समैन है। तो यहाँ पर पलड़ा तो भारी किसका साफ साफ है दिख रहा है। बात करो हैनकॉक की, तो इसको पकड़ने के लिए कुबी जा रहा, और हम सबको पता है वो हैनकॉक वीक कैरेक्टर नहीं है, ऊपर से उसके पास कॉन्करर हाकी भी है। अब हाँ उसके पास एडवांस वाला नहीं है लेकिन है तो, तो कुबी के लिए भी ये आसान नहीं होने वाला। दूसरी तरफ बात करो बगी की, तो भाई वो योंको बन चुका है, और क्या जवाब दूं इसके बारे में कुछ नहीं कहना। और हाँ एडवर्ड वीविल, उसका पावर के बारे में मेरे को नहीं पता। अब बोला तो जाता है व्हाइट बियर्ड भी उसके एज में उतना स्ट्रांग था, तो देखते हैं उसका बेटा है, पर देख के नहीं लगता कि उसका बेटा है, पर मान लेते हैं उसका बेटा है, और अगर उसका बेटा है तो ये स्ट्रांग तो होगा। और हाँ एक और बात, तो इस चीज में जो चीज बताई गई उस पर तो फोकस करना मैं भूल ही गया। जो सीपी जीरो है वो भी ज्यादा ध्यान कहाँ दे रही है भाई, वानो में दे रही है, और सबका फोकस वही योंको के डाउन होने पे। एक तरह से तुम समझो कि भाई मरीन का काम जो है ना बहुत ज्यादा बढ़ गया, वर्ल्ड गवर्नमेंट का काम बढ़ गया, क्योंकि वॉरलॉर्ड उधर उनको भी हैंडल करना है, दो न्यू योंको बने उनको हैंडल करो, उधर शिप्स भेजे गए हैं भाई, अलग नशे चल रहे हैं। फिर इधर रेवोल्यूशनरी आर्मी ने भी इधर तहलका मचा दिया। मतलब जितना भी उल्टा काम होना है, जैसा कि मैंने पहले भी बोला और 1054 में भी बोला गया, इसी एरा में हो रहा है। Page number six, Blackbeard and Shanks. देखो ये दो ऐसे योंको हैं जो पहले भी थे और अब भी है। पहले बात करते हैं टीच की। अब मैं जो है डिटेल में एक एक लाइन नहीं पढ़ने वाला, जो चीजें इस चैप्टर में बताई गई हैं उसी चीज को मैं कवर करूंगा। पहले तो देखो ब्लैक बियर्ड, ये एक मिस्ट्री से भरा हुआ कैरेक्टर है। ये क्या करने वाला है, क्या करना चाहता है, मेन मोटिव क्या है, कुछ पता नहीं रहता। वैसे वर्ल्ड गवर्नमेंट इसके ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देती है, सिर्फ एक ही कैरेक्टर है जो इसको ध्यान में रखता है, जिसके बारे में हम लोग इसके बाद बात करेंगे। जब पेपर में वो चीज छपा था रेवरी वाला कांड का बारे में, इसके बाद ब्लैक बियर्ड किसी चीज को लेने की बात कर रहा था और वो वहां से निकल पड़ा था। अब वो क्या चीज लेने की बात कर रहा था वो हमें बिल्कुल भी नहीं पता, और ना ही मुझे आइडिया है और ना ही तुम्हें आइडिया है, वो सिर्फ ओडा को पता है। और यहाँ पर हमें थोड़ा डीप जानकारी दिया गया है उसके क्रू को लेके, जहां पर हमें बताया गया कि the ten Titanic captains behind Blackbeard, मतलब ब्लैक बियर्ड के दस कमांडर एक तरह समझो। और मैं एक एक का नाम नहीं पढ़ने वाला क्योंकि नाम इनका बहुत ज्यादा खतरनाक है और मेरे से नहीं लिया जाएगा, तो मैं स्क्रीन में दिखा दे रहा हूं, तुम लोग पढ़ लो। चलो अब सीधे आते हैं रेड हेयर Shanks पे, जो कि है one piece के वर्ल्ड का सबसे मिस्टीरियस कैरेक्टर। यहां पर हमें हाईलाइट करके एक बात बताई जाती है, ये बंदा सोते हुए शेर की तरह है। ये बंदा जब भी कुछ भी मूव लेता है भाई पूरे वर्ल्ड में तहलका मच जाता, पूरे वर्ल्ड में बात चलने लगती है। और ये एक फैक्ट है। Shanks अपना ज्यादातर टाइम न्यू वर्ल्ड पे ही बिताता है, अपने टेरिटरी पे ही बिताता है, और हाँ बीच बीच में ये शादी वादी में भी जाता रहता है। मतलब बंदा बिंदास है, कूल है ये बंदा। और जब भी कोई मूवमेंट लेता है भाई पूरे वर्ल्ड में बातचीत तो चलेगी जरूर, चाहे वो छोटा हो या बड़ा हो। खैर Shanks थोड़ा शांत स्वभाव का बंदा पहले हमें लगता था, पर अगर कोई बंदा इसको उंगली करेगा तो भाई उसका हाथ काट के उसको भगा देता है। मतलब किड सबसे बड़ा एग्जाम्पल है। इसके बाद अगर मैं बात करूं भाई बार्तोलोमियो की, मैं इस वाले बार्तोलोमियो की बात करूं, कुमा वाले की नहीं। इसने Shanks का फ्लैग जलाया था और इसको लेकर के Shanks बातचीत भी करता है। अब देखते हैं वो जाकर के क्या करेगा। खैर Shanks के चेहरे पे स्कार, और हाँ Shanks ही एक लौता ऐसा कैरेक्टर है जो ब्लैक बियर्ड पे ज्यादा फोकस करता है, बाकी कोई भी उसको ध्यान नहीं देता, लेकिन Shanks ब्लैक बियर्ड को ध्यान में रखता है। वो ब्लैक बियर्ड को एक थ्रेट की तरह देखता है और इसको लेकर के उसने बहुत बार हिंट भी दिया है जब वो छोटा था तब से। यार देखो ओवरऑल अगर मैं कहूं ना, Shanks एक ऐसा कैरेक्टर है ना जो वर्ल्ड में बैलेंस की बात करता है। ये एक ऐसा सिंगल पायरेट है जो वर्ल्ड में बैलेंस बनाए रखना चाहता है, और इसके अलावा तुम किसी भी पायरेट को ये सारी चीजें बात करते हुए नहीं देखोगे। खैर फाइनल बात करते हैं स्वॉर्ड्स को लेके। हम सबको पता one piece के वर्ल्ड में ट्वेल्व सुप्रीम ग्रेड स्वॉर्ड्स हैं। और एक बात याद रखना, स्वॉर्ड का मतलब सिर्फ तलवार नहीं है one piece के वर्ल्ड में। व्हाइट बियर्ड का नागिनाटा ब्लेड वो भी स्वॉर्ड के कैटेगरी में आता है, काटाकुरी का वो वाला वेपन वो भी स्वॉर्ड के कैटेगरी में आता है, और हाँ काइडो का जो थंडर बागुआ है वो क्या कहते हैं उसको यार, जो भी है वो भी स्वॉर्ड के कैटेगरी में आता है। अब देखो यार, व्हाइट बियर्ड का स्वॉर्ड, रॉजर का स्वॉर्ड, हॉकाई का स्वॉर्ड, ये तीन ऐसे स्वॉर्ड है जो कि हमें पता है ये 12 सुप्रीम ग्रेड्स में आते हैं। इसके अलावा वाडो इचिमोंजी, एनमा, सुसोई और आमेनो हाबाकिरी, ये स्वॉर्ड ऐसे हैं जो 21 ग्रेट ग्रेड स्वॉर्ड्स में आते हैं, मतलब उससे नीचे वाले में। और हाँ, एक और बात पे जरा फोकस करना, जो स्वॉर्ड्स होते हैं ना one piece के वर्ल्ड में, ये लोग अपने विल्डर को खुद चूज करते हैं। अगर कोई वीक स्वॉर्ड्समैन पकड़ेगा ना एनमा जैसे स्वॉर्ड को, भाई वो स्वॉर्ड उसकी जान खुद ले लेगा। और अगर तुमको थोड़ा और ज्यादा जानना है स्वॉर्ड्स के बारे में ना, तो तुम जाकर के मेरा ये वाला वीडियो देखो, यहाँ पर तुमको स्वॉर्ड को लेकर के और अच्छे से जानकारी मिलेगा। स्वॉर्ड्स की तीन कैटेगरी अभी तक हमें बताई है, 12 सुप्रीम ग्रेड, 21 ग्रेट ग्रेड स्वॉर्ड्स और उसका नीचे आता है वाजामोनो, जो कि 50 स्वॉर्ड्स हैं और उनमें से जोरो का कितेत्सु स्वॉर्ड भी आता है, कितेत्सु थर्ड, तासिगी का वो वाला स्वॉर्ड भी आता है, और वो जो लॉकडाउन में उस बुढ़े ने जो वाला स्वॉर्ड जोरो को फ्री में दिया था वो वाला स्वॉर्ड भी उन 50 कैटेगरी वाले स्वॉर्ड्स में आता है। इसके अलावा दो स्वॉर्ड्स ऐसे हैं जिनका अपग्रेड हुआ है, मतलब उनका पोजीशन या कह लो उनका लेवल अप हुआ है, जिनमें काइडो का वो बागुआ भी आता है और हाँ लॉ का कीकाकू भी आता है। साथ ही साथ कुछ स्वॉर्ड्स के जो हमें अभी तक ग्रेड नहीं बताए गए हैं वो किस कैटेगरी में आते हैं, जिसमें से Shanks का ग्रिफॉन आता है, सिकी का वो दो तलवारें आती है और काटाकुरी का मॉल। साथ ही साथ रैली का भी स्वॉर्ड अभी तक अननोन है, कौन सा ग्रेड में आता है अभी तक हमें नहीं पता। अब हाँ यार, यहाँ पर हमें एक सवाल भी पूछा गया है जिसका जवाब अभी तक जो है हमें नहीं बताया गया है, और एक सवाल जो खड़ा होता है वो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, क्या कोई भी स्वॉर्ड ब्लैक ब्लेड बन सकता है, जो कि हमें बिल्कुल भी नहीं पता। वो हमें आगे आने वाले फ्यूचर के one piece के मांगा चैप्टर्स में पता चलेगा आखिर कोई भी स्वॉर्ड ब्लैक ब्लेड कैसे बनता है। इसको लेकर के मैं जानने के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, बिकॉज ओडा जिस तरह से मिस्ट्रीज अभी धीरे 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 रिवील करेगा, देखने में मजा आएगा, और one piece अभी धीरे धीरे अपने प्राइम में जाएगा। खैर इसके बाद जो है बाकी के जो आर्ट्स हैं, अब ये कैरेक्टर आर्ट्स तुम लोग देखना चाहो तो देख सकते हो, ये सब ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं। और road to Laughtale video part two तुम सबको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय देना मत भूलना। वीडियो पसंद आया लाइक मारो, चैनल पे नए आ गए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और हाँ यार 8000 सब्सक्राइबर करवाओ जल्दी। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちは伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。